धाकड़ खबर में आपका स्वागत है मैं आपके साथ हूँ अक्रम रहिस खान बात करना चाहता हूँ वसीम रिजवी साहब को लेकर वसीम रिजवी जब से उत्तर प्रदेश के अंदर आदित्यनात योगी की सरकार बनी है या यूँ कहें भाजपा की सरकार बनी है तब से उनका एक नया रूप देखने को मिल रहा है हाला के वो ऐसे शक्स हैं मैं उनकी इस मामले में बड़ी तारीफ करता हूँ जब बसपा की सरकार थी यानि कि मायवती की सरकार थी तब भी वो स्तर के साथ थे जब सरकार बदली 2012 में अखिलेश यादव की सरकारागी यानि के समाजवादी पाटी की सरकारागी तब भी वो सत्ता के साथ ते और अब 2017 में जब सत्ता परिवर्तन हुआ व्यवस्ता परिवर्तन तो हमारे देश में होता नहीं है न जी तो सत्ता परिवर्तन हुआ फिर से कमाल के आदमी हैं किसी की वो जाकर सुप्रीम कोट में दावा करते हैं साब कि बाबरी मस्जी जो है यह तो शिया ने बनाई थी मीर बाकी जो थे वो बाबर के सेना पती थे उन्हों ने बनाई थी इसलिए शियों का इस पर दावा है कभी वो कहते हैं कि मुसलमान जो है बाबरी मस्जी की जो जमीर है उस पे अपना दावा छोड़ रहे हैं, कभी उनको खौाब में राम जी दिखाए देने लग जाते हैं, यांनिके कभी वो मजभी रहनुमा बन जाते हैं, कभी राजिन्तिक रहनुमा बन जाते हैं, कुछ पता नहीं होता है उस सुबा उठके क्या बोल देंगे अब उनका एक नया रूप सामने आए जिसके बाद एक नया विवाद खड़ा हो गया है वो सहाब एक फिलिम यूज रिलीज करने जा रहे है राम जनम भूमी जनवरी 2019 में जब सुप्रीम कोट सुनवाई करेगा तो हो सकता है उसके आसपास ये फिलिम रिलीज वो कर दें एक मिनट 72 सेकिंड का उन्होंने ट्रेलर रिलीज किया है उस ट्रेलर को देखने के बाद बहुत सारे लोगों में घुसा है उन लोगों में घुसा है जो इस मुलक से इस देशे प्यार करते हैं और इसकी गंगा जमनी तहजीद से प्यार करते हैं क्योंकि उसमें कुछ ऐसी चीज़े दिखाई गई है जिसको लेकर आपती दर्ज कराई जा रही है मुंबई के अंदर एक मुकदमा दर्ज किया जा चुका है वसीम रिजबी के खिलाब रजा अकेडमी है उसने फाई आर दर्ज की है लेकिन मेरे साथ जो इस शक्स बैठे हैं इनका नाम है तुराब नियाजी साथ युवा है मुसलीम है अब साथ इनको वो ट्रेलर देखने अब कोई फोटो वाइरल करते हैं कोई वीडियो वाइरल कर देते हैं ऐसी तरह की चीज़े होगी है इनके पास फून था इन्हों ने उठा के वसीम रिजबी को फोन कर दिया और कहा के भई आप यह कैसी फिलिम रिलीज कर रहे हो और वसीम रिजबी ने इनके खिलाब के दरब से भी पूरा मामला चल रहा है उसी को समझने की कोशिश करेंगे कियों ने भाई फोन कर दिया हम तो इतनी ख़बरे करते हैं वसीम रिजबी को लेके कभी मैंने उनका पक्ष जानने की कोशिश नहीं की कियो खुदा नाख आस्ता मैं फोन करूं और वह मेरे रहे के तोर पे यूज किया जा रहा है और वो भी जानते हैं कि किसलिए वो यूज हो रहे हैं क्योंकि जाच की बात हुई थी CBI की लेकिन आज की ताजा रिपोर्ट है कि CBI जांस तो होगी नहीं सुनी सेंटरल वाकबोर्ड हो चाहिए सिया वाकबोर्ड हो दोनों की साइटी जांच कराई जाएगी CBI जांस से बचा लिया जाएगा लेकिन एक चीज मज़े की जो है वो समझने की वह है कि साथ में जांच कराई जा रही है सुनी वकबोर्ड की भी ताके ऐसा ना लगे कि सिर्फ वसीम रिजबी की जांच कराई जा रहे है ड्राया उनको जाए लेकिन उनको यह बहुत दिखाए देखो भी डरने की तुम्हें भी जरूत नहीं हम उनकी अजाज करा रहे ताकि इनपे प्रेशर बने और यह ओर ज़ादा काम करें तो हम समझेंगे तुराब लियाजी से पूरा मामला हुआ क्या भाई पूरा मामला हुआ क्या पूरे मामले नाम का सक्स, कौन था वो मैंने जान रहा हूँ, वो उसको मैं देखता हूँ, यूटूब के तरू, फिर उसके बाद उसके मुझे बहुत बुरा लगा, चुकि कुछ चीजे तो ऐसी हैं, जो बिल्कुल बेबुनियाद है, इसलाम में उसका कोई लेना देना है नहीं, जैसे जिस तरीके से उन्होंने तलाक का दिखाया, कि किसी बात पर एकदम से तलाक हो जाता है, तलाक तलाक करके, जो कि ये सत्ता मोदी जी की सरकार समझाना चाहती इस पूरे मुल्क को, दूसरी चीज, उसके ठीक बात की क्लिप उसमें ये है, कि हलाला किया जाता है, जो कि इसल सब्सक्राइब कर दोटों का धुर्वी करन कर लिया जाए दोहतार उनीज की तैयारी जाएंगे वीडियो देखी जी फिर उसके बाद मैंने वसीम रिजवी को कॉल लगाया गूगल से उनका नंबर निकाला और उसके बाद उनको कॉल लगाया है चीज समझना चाहता हूं वस कि आप नहीं मूवी बनाई है पहले मैंने कंफिं किया है उनों ने कहा हाँ जी महने बनाई है उसके बाद वह सारी बाते जो है यह नहीं पता था इसको मैं कॉल करता है उसको की किया आपने फिर उनको अपना पक्ष रखा बारा मिनट कितने बजे की बात है किस टाइम ये बाचीत होई तीन बच के बावन मिनट पर मैं उस वक्त उनको कॉल किया है और ये बारा मिनट की बात चीत होई जब कि उसमें एक भी अलफाद ऐसे नहीं है जो गहर समय धानिक हो या किस पर कोई धाराएं लगाई जासा कि जो कि पहले अपने नंबर से माने कॉल किया जो मिरे नाम पर रिष्ट्रेट है अपना नाम बताया उनको यहां तक बताया कि मैं दिली के ओखला का रहने वाला हूं और उन से रिक्वेश्ट की एक उनको बताया कि इस तरीके से आ मिनिट चार सेकंड में बदल रखा था आपके पास कुछ ऐसा एविडेंस आया है जो आप किलियर कह रहे हैं कि बारा मिनिट आपने बात किया उन्हों ने तीन मिनिट बना दिया उसको बारा मिनिट की भी रेकॉर्डिंग पे ट्यूटर पे वाइरल हो रही है वाटसप पे है और पहले वाइरल करने की कोशिस की चुकि इनको पता नहीं था कि कल इसका रियक्शन क्या हो जाएगा फिर दूसरे दिन सुबह मुझे साड़े आट में आप सीधा सीधा कह रहे है ना आपके फिल्म रिलीज नहीं होने देंगे आपके खिलाब बहुत बड़ा आंदोलन चलाएंगे वो तो आप कही रहो ना उनको बिलकुल अंदोलन करना हमारा हक है समयधान में उनको पहले से क्या बोल पड़ रही है उनको बताने की जरूत क्या पड़ी थी थोड़ा ये भी तो सवाल का जवाब दीजिए मुझे लगा कि समझाना चाहिए इस तरीके के लोग तो आखिर सच बोलेगा कौन और ये एक फायार जो होता है एक डराने का बहुत अच्छा तरीका है सत्ता के साथ आप होते हैं आप फायार कराएंगा अब क्या क्या आप धाराये लगाए वो थोड़ा बताईए क्योंके देगे फोन पे बात बारा मिनट होई है और ध्यान फिल्म बन गए अब डारेक्टर भी बन गया है अभी तक तो राजनेता थे बीचियायों के रहनुब मतलगे वो फिल्म बन खाया फिल्म भी बनाने लगे पर समझा जाना चाहिए राजनतिक मायनों पर भी बात करेंगे लिच्छित निकलते हैं दूज ऑजार पहले वह फि 507 का सीधा-सीधा मतलब होता है कि किसी ऐसे इनसान ने अपना नाम पहचान छुपा कर आपको जान से मारने किया किसी भी तरीकी की कोई धंकी दी हो जबकि उस पूरी रिकॉर्डिंग में असी कोई बात नहीं नहीं हमने अपना नाम छुपाया और 151 का संपरदाइक माहूल जो किसी दो नफरत दो समधाये के बीच में नफरत या किसी रंग के आधार पे किसी मुल्क के आधार पे जब के दो इनसान के कनवर्सेशन में ऐसा कहीं कुछ भी नहीं होई उस पूरी बात में जिससे यह भी धाराय लगाई जा सके चुकि जब सत्ता गनसा सर पे चड़ता है और इत्तफाक से आप केंदर में भी हो और राज्ज में भी हो और तब तो ये सब चीज आपके लिए बहुत आसान हो जाती ही किसी को F.I.R करा और अब क्या इस्टेंड रहे हैं क्योंकि F.I.R जो मैंने आपकी ओडियो सुनी है उस सब्सक्राइब करें उत्तरपर्देश के पुलिस जो आजकल समझती के सारा कानून उनके हाथ में उनको डिके बासु का गाइडलाइन पढ़ना चाहिए जो उन्होंने सुप्रिम कोट के अनिजिए बासु का गाइडलाइन पढ़ने की बात कर रहे हैं अरे योगी जी का र इन्होंने पुलिस को गुमराह किया है पूरी बात को छुपा के परसासन को इनके खिलाफ एक परसासन की तरफ से फायार होना चाहिए कि उन्होंने गुमराह किया है इस तरीके की बात बता के जबकि पूरी कोई बात नहीं है और दूसरे उन तमाम प्रेस वालों ने जिस इनकी बात को सुन के और चापा है। उनको भी गुम्राइब की इस तरीके की बात हुए ती जब कि दूर-दूर तलए कि उसांब और दूर को हुआ हुँ था। आपको दिकत क्या है उनके फिलिम बनाने से अत्राज गया है freedom of expression है बनाने दीजे जो अपना नजरिया वो दिखा रहे है दिखाने दीजे आप क्यों क्या ना में उक्रणी सेना वाले स्टाइल में आगे पदमावती फिलिम को रिलीज नी होने देंगे साथ 84 में जब इंद्रा गांधी जी का मडर हुआ उसके बाद सरदारों की पूरे हिंदुस्तान में एक ऐसी फिगर बनाई गई साइक लॉजिकल एक चीज होती है कि यह लोग आतंकवादी हैं बम से उडा देते हैं मतलब एक पगड़ी और दाढ़ी देख लेने हैं जेपी दत्त के उन्होंने दिका लेकिन कोई भी मुसलिम नहीं लिया तो यह तो सब जगा और आपने वसीम रिजवी कोई क्यों टार्गेट किया और जोगों के खिलाब भी जाइए ना वो हर फिल्म में यही दिखाते हैं मुसलमान आतंकवा दिये कि किसी काम को पहले घर से शुरू करन के लिए बना रहा है तो इसको समझा ले इसको बात समझाई जाए सके और यह समझ सके दूसरी सबसे बड़ी चीज में जो समझाना चाहरा था वो यह है कि सरदारों का एक बहुत बुरा तरीके से फिगर बनाया गया ट्रेन में बसे में लोग देखते थे उनको डरते थे ल मैं अकसर देश और विदेश की आतरा हैं करता रहता हूं छोड़ासा बिजनस है हमारा मुझे जिस तरीके से एरपोर्ट पे इस दाड़ी की होने की बनियाद पर चेक किया जाता है बड़ी तकलीफ होती है मतलब अगर दस लोग सामने के लिए मुसलमान जिम्मान नहीं है के लड़ाई आज के टाइम में जिस चीज की आप बात कर रहे हैं वह लड़ाई बराबर की होनी चाहिए लड़ाई हो रहे है मीडिया से मीडिया पूरा प्रशेबस बना रहा है उचहए मेडिया पर मेरी बात आपको बताऊं कि लोग मीडिया को सिर्फ निवस चैनल समझ लेकिन मुसलमानों के पास लड़ने के लिए वही ओजार तो होना चाहिए ना वो कहा है यही तो प्रॉब्लम है कि हमें साइकलोजिकल ऐसा दिखाया जा रहा है जैसे दूर दूर तक हम है इतने मजबूर है कि अपनी बात को नहीं रख सकते अपने बेडिया हुसी क्यों नही यह एक दूसरी बात है पहली चीज और दूसरा वसीम रिजबी ने जिस तरीके से उसमें तलाक में को और हलाले को पेश किया है आज के बाद इस मूवी के आज आने के बाद पूरी दुनिया के नजर में हासतर से जो गहर मुसलिम इसलाम को नहीं जानते उनका परसप्शन अगर मुसलमानों के बारे में कुछ गरत दिखा देंगे तो इतने बड़े महात्मा है लोग उसको एकसेप्ट कर लेंगे इस सच दिखाब है प्रॉब्लम क्या होती है कि अगर कोई चीज मुसलमानों के खलाफ हिंदू बोलता है तो वह संपर्दाइक रंग लेता है और ल अगर पुल बिल्कुल मैं स्टेंट करता हूं चाहे एक नहीं एक लाक एर करा दे कोई सी भी धाराएं लगा दें आप मेरे साफ खोल के देख लो ना चाप मैं खुली किताब है आप सारी इंक्वारी कराई है मेरे खला जहां आपको लगता है मैं गलत हूं ले चले आपकड अब एक राजनितिक सवाल इस फिलिम के क्या राजनितिक माइने हैं 2019 को लेके बिलकुल देखिए उस फिलिम एक से एक मिनेट बाहता है जो भी हो ट्रेलर में एक चीज दिखाई गई है कि एक पुलिस वाला कहता है कि नेता जी आपका काम हो गया और वो सीन ठीक उसके लोगों को करना चाहिए ना बिलकुल करना चाहिए मैं उन्हीं को बता रहा हूं यह मैसेज देना चाहरा हूं कि इसका फायदा यह हिंदू इस मूवी के आ जाने के बाद यह समझें कि भाया ऐसा है कि कार्द सेवकों पर गोली जो है वो कॉंग्रेस और मुलायम ने चलवा हैं जो सोशल मीडिया पर रिपोर्ट सारी तो चोड़ दीजिए वह तो दिखादा पांच लाख महां पर लोग जूड़े पचास चालिस लाख लोग पचास-चालिस हजार लोग भी वह नहीं थे तो आपको लगता है कि वह फिलिम बना देंगे उससे कुछ हो जाएगा होन कानूनी लड़ाई और सड़कों की जो लड़ाई बिल्ग बढ़ी तो वह तो हम सड़कों पर करेंगे तो तो बैनेफिटी नहीं होगा उसके फिलीम आ जाती बैलीज हो जाती कभी ख़तम हो जाती है है अप प्रोटेस्ट करोगे तो फ्लीम हाइप क्रिएट करेगी यूटुब पे उसके लिंक आने के बाद जो के पूरे 27 दिन बाद ये हाल रहा मैं 24 नॉवंबर की बात कर रहा हूं 24 नॉवंबर को इस मुवी को यूटुब पे महस पांच दिन हुए थे और इसकी वीवर्शिप जो थी वह 3 मिलियन 3.2 मिलियन अब देखिया बात समझे किस स्पीड से कौन चीज मतलब शारूख खान की मुवी से ज्यादा कमप्रिजन में ये चीज वाइरल हो रही है बहुत सारे ऐसे पेज़े मैंने देखे हैं जो बीजे पाइटी सहिल का है कि देखो एक मुसल्मान भी अब तयार हो मुसल्मानों की चभी को और बिकाड़ेगी और हिंदू-मुसलिमों के बीच में जो एक नफरत पहलाने की कोशिश की जारी उसको जादा बढ़ाएज एक बड़ा गैप जो इसकी मान सिकता है चुकि देखे वसीम रिजवी क्या है ये एक शिया वकबोट का 15 सालों से करने और शियाओं की बने अब इसको पड़ी है के अब राम मंदिर वने सवाल इसको राम मंदिर का है नहीं एक लग अब खो सर्द्रसrickति नहीं कि दाना तो को भी सम्पप्ति को बचा लेना वही और अब लोग भी 35 कर्वाएज proclaimed in apsley और आप लोग रहें वग LAUK उने बात करीक होता ही नहीं है तो समने आनी चाहिए वस बात को चलिए भारा पंद्रा बिनिट के अंदर आपके सामने पुरी बाचीट को रखा जाए कुल मिलाके लब ऑलु बाब यह निकलता है कि जो फिलिम बना रहे हैं उसके खिलाब कानूनी कारवाइक की जानी चाहिए आप अभी विक्ति के आपके पास भी आजादी है उनके पास भी आजादी है आप अपना इजारे खायल रख सकते हैं प्रोटेस्ट कर सकते हैं लेकि ये फोन मिला के कुछ ऐसे बोलना और जो लो लोगों को होशियार करने की उन लोगों को बताईए ऐसा कुछ ना करें परहेज करें इंचीरों से कैसी लगी खबर आपको कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं खबर को लाइक कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं फिर ऐसे किसी सुलकते हुए या उलस्ते मुद्धे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर फिलाल अभी मुझे नहीं इजाज़त